हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme Narzo 30A और 30 30 Pro के हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्यूशन के बारे में। अगर आप लोग को इस टाइप की प्रॉब्लम्स आती है तो आप लोग काफ़ी आसान तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। मैं बेसिकली आप लोग कुछ यहाँ पे टिप, टिप्स शेयर करूँगा जिसको फॉलो करके आप लोग अपने फ़ोन में 100% यह प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। क्योंकि आमतौर पे मुझे लगता है कि भाई आ, कभी ना कभी इस टाइप की प्रॉब्लम आप लोग को आती ही होगी, क्योंकि पर्सनल इस टाइप की प्रॉब्लम मैं भी कभी कभार फेस करता ही हूँ। तो मैं आप लोगों को एकदम जेन्युइन ट्रिक बताऊंगा जिससे आप लोग यह प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। सबसे पहले क्या करिए, आप लोग जितना हो सके उतना आप लोग अपने स्टोरेज को खाली रखिए, मतलब फालतू का डाटा आप लोग नहीं रखें तो बढ़िया है। जो आप लोग यूज़ करते हैं वही डाटा आप लोग अपने फ़ोन में रखिए। और अगर आप लोग अलग से एसडी कार्ड यूज़ करते हैं तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा डाटा कोशिश करें कि एसडी कार्ड में आप लोग रखें। अगर आप लोग एसडी कार्ड यूज़ नहीं करते हैं तो आप लोग स्टोरेज को थोड़ा खाली ही रखिए। खाली रखने का मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ डिलीट ना करिए, जो बेसिक यूजलेस चीज़ें आप लोग उसको डिलीट कर सकते हैं। और कुछ कुछ ऐप्स ऐसी रहती है जो कि आप लोग एक बार इंस्टॉल कर लेते हैं तो आप लोग जो है उसको यूज़ नहीं करते, तो मेरे हिसाब से आप लोग उसको अनइंस्टॉल कर लीजिएगा। अनइंस्टॉल अनइंस्टॉल करने में ज़्यादा बेटर है। जितना कम ऐप्स आप लोग अपने फ़ोन में रखेंगे उतना अच्छा परफॉर्म आप लोग का फ़ोन करने वाला है, ठीक है ना। और आप लोग समय अनुसार अपने फ़ोन को अपडेट करते रहिएगा। जब भी नया अपडेट आते रहता है तो आप लोग अपडेट वगैरह करते रहिएगा। तो अपडेट करने में क्या रहता है कि सिक्योरिटी पैच लेवल के जो अपडेट रहते हैं जिसमें फीचर्स वगैरह तो मिलते ही है, साथ ही साथ आप लोग के स्टेबिलिटी को इनहेंस किया जाता है, कुछ इंप्रूवमेंट आप लोग को दी जाती है, कुछ बग वगैरह फिक्स किया जाता है, तो आप लोग अपडेट वगैरह करते रहिएगा। एंड एक चीज़ आप लोग ने काफ़ी नोटिस किया होगा कि जैसे आप लोग अपने फ़ोन में डाटा ऑन करते हैं वैसे आप लोग का फ़ोन काफ़ी हैंग होने लगता है। तो इस टाइप की अगर आप लोग को प्रॉब्लम आती है तो वो प्रॉब्लम हो सकता है इसकी वजह से आई कि आप लोग ने अपने फ़ोन में जो प्ले स्टोर रहता है, प्ले स्टोर ओपन करके दिखा दूँ, लेफ्ट साइड में आप लोग को थ्री लाइन मिलेगी, इस पर क्लिक करना, सेटिंग में आप लोग चले जाना और ऑटो अपडेट ऐप्स पे क्लिक करना है, डोंट ऑटो अपडेट्स यहाँ पे कर दीजिएगा। जिसमें क्या रहेगा कि आप लोग के फ़ोन में जैसे ही डाटा ऑन करेंगे वैसे आप लोग के फ़ोन में ऐप्स वगैरह अपडेट नहीं होंगे, जिसकी वजह से आप लोग का फ़ोन हैंग बिल्कुल भी नहीं होगा। क्योंकि जब भी आप लोग नोटिस करेंगे, फॉर एग्जांपल जब आप लोग अपने फ़ोन में प्ले स्टोर से ऐप्स वगैरह इंस्टॉल करते रहते हैं उसी टाइम से आप उसी टाइम आप लोग पता चल जाता है कि भाई काफ़ी फ़ोन हैंग करता है। मैं ये नहीं बोलता कि आप लोग ऐप्स वगैरह अपडेट ना करें, ऐप्स वगैरह आप लोग टाइम टू टाइम अपडेट करते रहिएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ऑटो अपडेट्स में क्या रहता है कि अपने आप ही ऐप्स अपडेट होते रहती है, आप लोग अपना खुद का काम भी करते रहते हैं, जिस टाइम पे ऐप्स अपडेट होते रहती है तो उस टाइम पे हैंगिंग जैसी प्रॉब्लम आती है। तो आप लोग ये सब प्रॉब्लम को बंद कर दीजिएगा। ऐप मार्केट से भी आप लोग ऑटो अपडेट्स को ऑफ ऑटो अपडेट्स को ऑफ कर देना है। यहाँ पे सेटिंग ओपन करिए, ऑटो अपडेट को डोंट ऑटो अपडेट यहाँ पे कर लीजिएगा। आप लोग जब चाहे तभी आप लोग अपने फ़ोन में जो है एप्लीकेशंस को अपडेट करते रहिएगा। और यहाँ पे आप लोग फ़ोन मैनेजर में जाके अपने फ़ोन को रैम वगैरह क्लीन करते रहिएगा, बूस्ट वगैरह करते रहिएगा अपने फ़ोन को, जिसमें आप लोग के फ़ोन में ज़्यादा कचरा ना हो, जिसकी वजह से आप लोग के फ़ोन में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। एंड एक चीज़ मैं आप लोग बता दूँ कि आप लोग सेटिंग ओपन करेंगे और यहाँ पे आप लोग एडिशनल सेटिंग में क्लिक करिए, डेवलपर ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आप लोगों ने डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं किया तो आप लोग इनेबल कर लीजिएगा। इनेबल करते नहीं आ रहा तो आप लोग हमारे चैनल पे इस टॉपिक से रिलेटेड वीडियो देख सकते हैं। हमने इस टॉपिक के ऊपर ऑलरेडी वीडियो अपलोड कर दिया है। अब आप लोगों को सिंपली करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे ऑप्शन मिलता है हमें एक, आप लोग को एक ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा जो कि है ब्रेक बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट का। यहाँ पे स्टैंडर्ड जो लिमिट रहता है इसकी वजह से क्या रहता है कि आप लोग जैसे ही कुछ भी ऐप्स वगैरह आप लोग अपने फ़ोन में ओपन करते तो वो बैकग्राउंड में रन करते रहते, जिसकी वजह से आप लोग को प्रॉब्लम आ जाती है हैंगिंग। तो आप लोग, मैं आप लोग को रिकमेंड करूँ कि आप लोग एक से दो प्रोसेस यहाँ पे रखिएगा ऑलमोस्ट, क्योंकि आप लोग जो वर्तमान में यूज़ कर रहे हैं वही आप लोग के फ़ोन में यूज़ होना चाहिए। बाकी यूज़लेस जो अननेसेसरी एप्लीकेशन रहती है वो रन नहीं करना चाहिए। इसलिए मैं आप लोगों को रिकमेंड करूँगा एक दो तीन लगभग इस टाइप का रखिए। जितना कम आप लोग बैकग्राउंड में ऐप्स रन कराएंगे उतना बेटर है आप लोग के फ़ोन के लिए, अगर आप लोग का फ़ोन हैंग कर रहा है तो। एंड इसके अलावा ज़्यादा कुछ तो आप लोग को नहीं बताऊंगा। एंड जो मैंने आप लोग को टिप्स बताया है अगर आप लोग उसको फॉलो करते तो मैं आप लोग को हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ कि आप लोग की हैंगिंग प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। सबसे बड़ा इफेक्ट, इफेक्ट जो करेगा आप लोग के फ़ोन में वो करेगा स्टोरेज। तो स्टोरेज हो सके जितना रखना है खाली आप लोग रख लीजिएगा। एंड uh, फिलहाल के लिए इतना ही। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.